स्वागत है आपका Aaj Ki Chaye पे। आज बात करेंगे Orry या फिर जिनका पूरा नाम है ओरहान अफ्त्रमनी। Orry जो हैं वो एक बहुत बड़े बिजनेसमैन के बेटे हैं जिनका नाम है सूरज अफ्त्रमनी। हो सकता है कि इनके सरनेम की प्रोनाउंसिएशन सही ना हो, उसके लिए पहले से एक्सक्यूज़ करना चाहूँगी। अच्छा, Orry की ये तस्वीरें आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे। सब लोगों ने कहीं ना कहीं Orry को देखा होगा। बहुत सारे सेलेब्स के इर्द गिर्द आपको Orry दिख जाएंगे, पर majority of the times Nisa, Sara, Janhvi और खुशी के साथ आपको Orry दिखेंगे। और जिस भी पिक्चर में Orry होते हैं उस पिक्चर के नीचे कुछ कमेंट्स हमेशा होते हैं, यानी है कौन ये Orry, करता क्या है भाई। हाल फिलहाल प्रोफेशनल फ्रंट पे Orry जो है वो दोस्तों के दोस्त हैं, पर उसके अलावा खुद Orry ने ये बताया है कि वो हैं एक, आप खुद ही उनके मुंह से सुन लीजिए कि वो क्या है।
I'm a liver.
Yes, I'm a liver.
नहीं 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 नहीं, वो बॉडी वाला लिवर नहीं, लिव करने वाला लिवर।
Lata Mangeshkar sings, she's a singer. I live, I'm a liver.
तो वो कहते हैं कि एक्टर एक्ट करते हैं, सिंगर सिंग और Orry लिव करते हैं, इसलिए ही calls himself a full time liver. Guys, vibe match हो रहा है ना? नहीं हो रहा? मैं वापस से नॉर्मल हिंदी में बोलूँ? अच्छा, तो नेपोटिज्म भी वहाँ होता है जहाँ पे कोई कला दिखानी होती है, पर अब अगर किसी के साथ, मतलब स्टार किड्स जो कि ऑलरेडी नेपोटिज्म के थ्रू आए हैं कहीं ना कहीं, उनके साथ सिर्फ एक तस्वीर खिंचाने की वजह से आप फेमस हो जाओ इस हद तक कि इवेंचुअली आपको मौका मिल जाए और आप Bigg Boss में आ जाओ, तो खेद तो प्रकट करेंगे नहीं, हम यही कहेंगे कि भैया किस्मत थी और एक खासा ही अमीर खानदान में पैदा हुए और इवेंचुअली इसी वजह से हर एक स्टार की पार्टी में दिखे। स्टार किड्स के साथ फोटो में नज़र बार बार आने की वजह से हर कोई पूछने लगा कि ये है कौन, is he a page three personality, and this eventually made him more famous. तो फेमस लोगों के साथ दिखोगे बार बार तो आप भी ज़्यादा फेमस होगे। सारे के सारे स्टार किड्स के बहुत ही करीबी दोस्त भी हैं ये, इस वजह से कई लोगों को लगा कि शायद इनका प्रोफेशन ही पार्टी अटेंड करना है। लोग तो Orry को बुलाना भी चाहते हैं अपनी पार्टी में कि वो पार्टी अटेंड करे प्रोफेशनली।
अभी एक क्लैरिटी इंडिया को चाहिए कि Orry करता क्या है, ये तो मेरे को भी जानना है।
भाई पूरा दुनिया ये सिर्फ सिर्फ यही प्रश्न का पीछे क्यों कर रहे हैं? मैं बहुत काम करते, मैं सुबह सूरज के साथ उठता है, रात चांद के साथ सोता है।
वो चांद क्या सोता है।
हाँ, चांद के साथ सोता है। मैं बहुत काम करता है, पर मैं अपने आप पर काम करता है।
पहला, पहला आदमी, पहला आदमी सूरज के साथ उठता है और चांद के साथ सोता है। क्या पार्टी अटेंड करने के लिए आपको पैसे मिलते हैं?
मुझे पैसा नहीं मिलता है अटेंड करने में, पर बहुत लोग मुझे फोन करते हैं, मेरा मैनेजर से फोन करेगा, बोलेगा पांच मैनेजर है मेरे पास, तो वो लोग को फोन करेगा।
मैनेजर?
तो Orry तो बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है, तभी तो लोग बुला रहा है, मतलब बुला रहे हैं। तो ज़िंदगी में कुछ बनो या ना बनो, Orry बन जाओ, क्योंकि Orry works but he works on himself. इंसान इतना प्रिविलेज तो होना चाहिए ना कि लाइफ में पूछो भाई तू क्या काम करता है, तो बोलो मैं अपने आप पे काम करता है, मैं सेल्फ लव पे काम करता है भाई।
अच्छा एक बात है, जोक्स अपार्ट, ऑरी ने एक बार एक इंटरव्यू दिया था that he overthinks a lot. मतलब एक्सटेंट ऑफ ओवर थिंकिंग ऑरी का ये है कि आप बिलीव नहीं करोगे, ऑरी ने कहा that he is mostly scared of a lot of things and he said कि वो मौत से बहुत ज़्यादा डरते हैं, इस हद तक कि जब वो पेन से लिखते हैं, मतलब पेन से लिखना ऑरी ने छोड़ दिया है बिकॉज उनको लगता है कि पेन अगर उनके नाक के अंदर से दिमाग तक चला गया और उससे उनको कुछ हो गया तो क्या होगा। He has given up driving as well. वो कहते हैं कि अगर मैंने गाड़ी चलाते हुए किसी को मार दिया और उसकी वजह से मैं पैनिक करके खुद मर गया, पांच लोगों को और लेके डूब गया, तो पेन वाला तो रेफरेंस बहुत फनी लगेगा कुछ लोगों को, but actually this is not funny and therapy is very important in such cases जहाँ पे, अ, आपके डेली लाइफ के जो आप चोर्स करते हैं या फिर डेली लाइफ की एक्टिविटीज़ को इम्पैक्ट करने लग जाए आपकी ओवर थिंकिंग, वहाँ पे थेरेपी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। आप लोग तो हैरान हो जाओगे सुन के कि ऑरी इंस्टाग्राम पे किसी का नाम टाइप करके, उसका नाम सर्च करके कभी भी उसकी प्रोफाइल तक नहीं पहुंच सकता, बिकॉज ही फेयर्स कि जैसे जैसे वो नाम टाइप करेगा, जिसका नाम टाइप वो कर रहा है उसको कुछ होते जाएगा। So I don't know whether that's OCD, but I am sure OCD वालों को पता होगा that OCD is not limited to, uh, cleaning things and then arranging them by order और बाय कलर। नहीं, It mostly pertains to intrusive thoughts, wherein you deliberately think about such situations that can actually harm you or your loved ones. और वो बार-बार दिमाग में आती है और आप उसको रोक नहीं पाते हैं। I know हम ऑरी को एक बहुत ही फनी पर्सनालिटी की तरह लेते हैं कभी-कभी, बट जो बातें वो मेन एक्सपी को दिए हुए इंटरव्यू में बोल रहा था, I will give the link in the comment section below. उस इंटरव्यू में मुझे ऐसा लगा that he needs therapy that too badly. हो सकता है वो ले भी रहा हो, पर ऐसी सिचुएशन में बिग बॉस जैसे घर में आना, जहाँ पे हर दूसरा इंसान झूठ बोलने को तैयार है, मैनिपुलेट करने को तैयार है, चीखने चिल्लाने को तैयार है, then let me tell you that is a great recipe for disaster, specifically for Orry. बाकियों का मुझे नहीं पता, बिग बॉस में ऑरी एंड तक टिक जाए बहुत बड़ी बात होगी, because he hasn't faced such people who will go against him. He has lived a life which is lavish and based on his choice. But Bigg Boss में चॉइस नहीं होती, वहां तो हर कोई गेम खेलने में ऐसा लगा रहता है कि आई वंडर ऑरी का अगर किसी से घर में झगड़ा हो गया तो वो कैसे वो चिल्लाहट सुनेंगे जो हम लोग अक्सर सुनते हैं। खैर आज के लिए इतना ही। Wishing all the best to Orry for his new journey at life, जहाँ पे वो लिवर से ज़्यादा बिग बॉस कंटेस्टेंट बनने जा रहे हैं। वहाँ पे वो कितना लिव कर पाते हैं और कितना फाइट देखेंगे आने वाले एपिसोड्स में बिग बॉस के। और लास्ट में इतना ही कहूंगी, कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि और ये बात करते हुए सारा अली खान जैसे नहीं लगते। जब वो बात करते हैं तो ऐसा लगता है कि सारा अली खान का भाई बात कर रहा है। I mean I don't know, I do feel that there is a resemblance. अब हो सकता है मुझे ऐसा लग रहा हो, बट मुझे काफ़ी हद तक सिमिलैरिटीज लगी है, स्पेसिफिकली वो इंटरव्यू में जो मैंने देखा था मैंने एक्सपी का पूरा इंटरव्यू कमेंट सेक्शन में जाके आप देख लीजिएगा। That be all. Do like, share and subscribe to Aaj Ki Chaye. Thank you so much for tuning in to Aaj Ki Chaye podcast.